नमस्कार दोस्तों स्वागति आपका एक बर फिर से हमारे और आपके इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है नोलेज अबाउट मैडसिन्स तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि संस्क्रीन क्या होता है इसे क्यों यूज करते हैं संस्क्रीन को किस तरह यूज करना वो सिरफ उन्हें अपने फेस पे अपलाई कर लेते हैं दोस्तों मैं संस्क्रीन को सही तरह से उपयोग करने की जानकारी दूँगा साथ में दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि SPF का मीनिंग क्या होता है हर संस्क्रीन पे SPF 20, SPF 30 या फिर दोस्तों SPF 50, 60 वगरा लिख संस्क्रीन है दोस्तों वीडियो के लास में मैं आपको कुछ ऐसी इंपोर्टन टिप्स भी बताऊंगा उन टिप्स को अगर आप फोलो करते हैं तो स्किन के रिलेटिड सभी प्रोब्लम्स आपकी दूर हो जाएंगी आपका चेहरा बहुत जल्दी गोरा हो जाएगा तो इ संस्क्रीन एक तरह का बैरियर होता है एक तरह की लेयर होती है जो आपकी स्किन को दूप से प्रोटेक्ट करती है दोस्तों नॉर्मली आप देख रहे हैं कि आज कर दूप काफी ज़्यादा पड़ रही है दूप की किरने हमारी स्किन को काफी ज़्यादा डल कर देती है हम मारी स्कीन पर काफी जड़ा रिंकल्स हो जाते हैं तो दोस्तों इन सभी प्रोब्लम्स को दूर करने के लिए स्कीन पर संस्क्रीन का यूज किया जाता है दोस्तों जब भी हम मार्केट जाते हैं संस्क्रीन बाई करने तो आपको दिखता होगा SPF और नंबर्स दोस्तों नंबर को साइड पर रख दीजिए सबसे पहले ध्यान देश पर दोस्तों SPF का फुल फॉर्म होता है सन प्रोटेक्टिंग फेक्टर और आप उसके साथ जो नंबर होता है 20 SPF 30 SPF जा फिर दोस्तों 50-60 SPF वह इंडिकेट करता है कि वह संस्क्रीन आपको कितनी देर तक और तक प्रोटेक्टर बनेगी जिससे 3-5 यूवी यूवीड रेस का इफेक्ट नहीं करेगा अब दोस्तों बात आती है कि 15 SPF या 30 SPF कितने पर्शंत तक आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करते हैं SPF 30-97 पर्शंत तक आपकी सकिन को प्रोटेक्ट करेगा SPF 50-98 पर्शंत तक तक आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करेगा और SPF 90 जो है वो 99 परसंट तक आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करेगा तो दोस्तों जो संस्क्रीन मैं यूज करना हो उस संस्क्रीन का नाम है सुफ्ट टच संब्लोक एंटी एजिंग क्रीम दोस्तों यह एक नोन ओली वाटर इसेस्ट से प्रोटेक्ट करेगा आपको बार-बार संस्क्रीन लगाने की जुरूरत नहीं पड़े दोस्तों वीडियो के लास मिम आपको ये भी बताऊंगा कि और भी कई सरे ब्रैंड आते हैं मैंने उन सभी को छोड़कर सिर्फ इस संस्क्रीन को यूज करना क्यों शुरू किया और दोस्तों बात आती है कि संस्क्रीन को कैसे यूज करते हैं दोस्तों कुछ लोग क्या करते हैं कि संस्क्रीन को क्रीम की तरह अपने फेस पे रगड़ते हैं दोस्तों ये संस्क्रीन है इसको फेस पे बिल्कुल भी नहीं रगड़ना चाहिए इसको क्रीम की तरह बिल्कुल हो जाएगा यह नचृ裡 आपकी शिंप में पर पहले लगाई यह नगी कि आप संस्क्रीनलगाने से 15 बाht बाद आप दोस्तो बात आति estan क двух के प्राईज है आंड़ोपी्स मुधिक एह संस्क्रीन का प्राईज प्राईज था लेक्न 40% तक less आपको इस शंस्क्रीन पर मिल रही है, दोस्टो यह 200 ग्राम का संस्क्रीन है, जो की काफी सस्ता संस्क्रीन है, दोस्तो मार्करण में और भी कई सारे संस्क्रीन आते हैं, जैसे Lotus, Lakmi वगरा, वैसे तो वो संस्क्रीन काफी best है, लेकिन दोस्तो वो काफी ज़ bubbly दोस्तों मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा अगर आप इस संस्क्रिप्शन को बाइक करना चाते हैं तो आप दिस्क्रिप्शन में दिए के लिंक से बाइक कर सकते हैं अब दोस्तों बात आती है उन टोप 5 संस्क्रिप्शन की जो मैं आपको रिक्मेंड कर सकता लिख दूँगा जो आप अच्छे से रीड कर लेना जिसे अगर आप फोलो करते हैं तो आपकी स्किन काफी ज्यादा प्रोटेक्ट रहेगी आपकी स्किम पे काफी ज्यादा फेर्नस आ जाएगी आपकी स्किन की डलनस भी दूर हो जाएगी तो दोस्तों आप उन टिप्स को अच्छे-एसे रीड करने ना अच्छे-एसे रीड करने ना